Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में। आप सभी स्टूडेंट्स को बता देती हूँ कि ग्रीन हाउस जो है, ग्रीन हाउस गैसेस एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है अगर उनकी मात्रा हमारे वातावरण में थोड़ी सी भी बढ़ जाए। सो, उसके क्या-क्या प्रभाव होते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस कहाँ से रिलीज होती हैं, कैसे उनको रोका जा सकता है, वो सभी चीज़ें आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, जो कि अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए Paper 1 Preparation पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट Paper 1 के Full Syllabus Video Lectures आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही Full Syllabus नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे, जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। Full Syllabus मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में, एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी, ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 2000 रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली 6 महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो। सो ग्रीन हाउस इफेक्ट यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है, ये हम एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ डिस्कस करना शुरू करते हैं। बहुत आसानी से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आपके सामने जो है ये होते हैं ग्रीन हाउसेस। इसमें क्या होता है, देखो कुछ प्लांट्स होते हैं जिनको अभी प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं मिलता। ऑफ सीजन प्लांट्स अगर हमें ग्रो करने हैं तो उनके लिए ग्रीन हाउस बनाए जाते हैं, जिसमें कि पूरा शीशे की एक वॉल होती है, शीशे की छत होती है। इसका क्या फायदा होता है, हमारा अर्थ जो है, अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है, जो लेयर्स हैं, वो भी इसी तरीके से काम करती हैं। अब सूर्य की किरणें इस ग्रीन हाउस को, जिसको पॉली हाउस भी कहा जाता है, इस पर पड़ती हैं एंड दिन के समय इसका टेम्परेचर, जितना भी ये शीशे होते हैं ये अंदर प्लांट्स को बहुत अच्छा एक टेम्परेचर देते हैं जितने की इनको जरूरत होती है। और वहीं जब रात के समय सूर्य नहीं होता है और थोड़ी ठंडक हमारे एनवायरनमेंट में हो जाती है, उस समय क्या होता है, ये शीशे थोड़े से गर्म रहते हैं और उस दौरान ये क्या करते हैं, ये शीशे अंदर रात भर इन प्लांट्स को हीट प्रोवाइड करवाते हैं एंड इनकी प्रॉपर ग्रोथ होती रहती है। उसी तरीके से रियल लाइफ में भी जो हमारी अर्थ है वो भी इसी तरीके से काम करती है। इसको हम एक इमेज के साथ देखेंगे। हमारी अर्थ में सूर्य की किरणें पड़ती हैं, लेकिन अर्थ में जो अपर लेयर होती है ये क्या करती है, कुछ किरणों को एब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ सूर्य की किरणें जो होती हैं, हीट जो होती है, ऊर्जा जो होती है उसको ग्रहण कर लेती है और कुछ किरणों को वापस क्या करती है, अंतरिक्ष में लौटा देती है। यहाँ पर आप देख सकते हो सूर्य से धरती तक आने वाली किरणें हैं ये। कुछ किरणें वायुमंडल से बाहर निकलकर वापस अंतरिक्ष में लौट जाती हैं, वहीं कुछ किरणें ग्रीन हाउस गैसों के कारण वायुमंडल में रह जाती हैं। अब जैसे मैंने बताया कि कुछ गैसेस, कुछ किरणें तो वापस चली गई, लेकिन कुछ यहाँ पर आसपास घूमती रहती है। ये किसकी वजह से घूमती है? ये घूमती हैं सिर्फ और सिर्फ ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। ओके, अब ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं ये हमारी पृथ्वी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है। वो क्यों होती है? देखो, दिन के समय हमें सूर्य की किरण मिल रही है जिससे कि एक बहुत अच्छा टेम्परेचर रह रहा है। आप लोगों को पता होगा कि जितने भी प्लैनेट्स हैं उनमें से पृथ्वी ही एक ऐसा प्लैनेट है जहां पर जीवन पॉसिबल है, है ना, क्योंकि इक्वल वातावरण वहां का रहता है, बहुत गर्म प्लैनेट भी नहीं है, बहुत ठंडा प्लैनेट भी नहीं है। तो होता क्या है, दिन के समय तो हमें सूर्य की बराबर किरणें मिलती हैं जितनी हमें चाहिए, अगर एक्स्ट्रा होंगी तो वो अंतरिक्ष में वापस लौट जाती हैं। जो बची कुची किरणें होती हैं उनको ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं वो एब्जॉर्ब कर लेती हैं, वो अपने पास रोक कर रख लेती हैं, क्योंकि रात के समय सूर्य नहीं होता है और रात के समय जो वो गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस ने जो हीट को, जो किरणों को रोक कर रखा होता है, उनसे हमारे अर्थ का टेम्परेचर नॉर्मल रहता है। इतना रहता है कि कोई भी प्लांट, कोई भी एनिमल, कोई भी इंसान वहां पर आसानी से जीवित रह सके। ओके, सो ये क्या होता है, एटमॉस्फेयर को वार्म रखते हैं। ऐसे ही हमारी अर्थ प्रॉपर तरीके से काम करती है, इसलिए ग्रीन हाउस गैसेस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ओके, अर्थ में सन से जो हीट मिलती है, जो एनर्जी मिलती है, वो तो दिन के समय आती है। रात में जीवन जीने के लिए जो हमें नॉर्मल टेम्परेचर की जरूरत है, उसके पीछे ग्रीन हाउस गैसेस का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है।
गैसेस देखो एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर क्या होता है यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ। ये देखो एटमॉस्फेयर क्या होता है, जहां पर गैसेस होती हैं। आपको पता होगा कि चार स्फीयर होते हैं हमारी अर्थ में, लिथोस्फीयर जहां पर मिट्टी पत्थर ये सब चीजें, एटमॉस्फेयर जहां पर हवा वायु ये सब होता है, बायोस्फीयर में आ जाती है आपके जीव जंतु पेड़ पौधे जो सांस लेने वाली चीजें होती है वो बायोस्फीयर में आती है, और हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर। अर्थ चार चीजों से मिलकर बना है। सो यहाँ पर हम हवा की बात कर रहे हैं, सो हम एटमॉस्फेयर की बात कर रहे हैं। हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वायुमंडल में बहुत सारी गैसेस होती हैं, लेकिन कुछ गैसेस जो हीट को एब्जॉर्ब करती हैं, सिर्फ उन्हीं गैसेस को ग्रीन हाउस गैसेस कहा जाता है, जिसमें बेसिकली छह गैसेस अवेलेबल होती हैं। पहली है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरी है मीथेन, तीसरी है सीएफसी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, चौथी है ओजोन और अगली है नाइट्रस ऑक्साइड। ओके, अब हर एक चीज आपको पता है कि अगर लिमिटेड अमाउंट में हो तभी उसका फायदा होता है, कोई चीज अगर बहुत ज्यादा हमारे पास हो तो उसका भी नुकसान होता है, है ना। सो ग्रीन हाउस गैसेस जब तक जितना ये परसेंटेज दिया गया है इतने इतने परसेंट में अगर अवेलेबल हो तो अच्छा है, अगर इनका परसेंटेज बढ़ जाता है तो हमारी पृथ्वी को बहुत नुकसान पहुंच जाता है। अब देखो अगर हम नासा, नासा के बारे में आप सबने सुना होगा, है ना, नासा के बारे में सबने सुना होगा। नासा के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये बोला है कि समय के साथ साथ ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो बढ़ती जा रही हैं, जो कि हमारी पृथ्वी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर ये बढ़ती जाएंगी तो जीवन जीना यहाँ पर मुश्किल हो जाएगा। एंड उसका सबसे बड़ा कारण इन्होंने बताया है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है? वनों की कटाई। अब आप बोलोगे कि हमने पेड़ काट दिए, वन काट दिए, तो उससे क्या नुकसान होगा, गैसेस कैसे बढ़ेंगी? वन थोड़ी ना कोई गैसेस इस तरह से देते हैं। क्यों ये होता है? क्योंकि देखो आपको क्या पता है पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं। मान लीजिए ये पेड़ है, पेड़ पौधे इंसानों को क्या देते हैं? ऑक्सीजन देते हैं, और वापस में क्या लेते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को वो एब्जॉर्ब करते हैं। अब अगर हम पेड़ ही काट देंगे, वन ही काट देंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेगा? पेड़ ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर लेते हैं, पेड़ ही नहीं है तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होगी? यहाँ वहां हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वातावरण में, वायुमंडल में घूमती रहेगी, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही है। ठीक है, अब जैसे इसके और भी एग्जाम्पल है, जैसे आप देख सकते हो गाड़ियों से बहुत सारा धुआं निकलता है, फैक्ट्री में से निकलते, फैक्ट्री में से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, फिर मीथेन होता है, नाइट्रस ऑक्साइड होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स वगैरह चीजें होती हैं। ये सब चीजें निकलती हैं फैक्ट्री से, ट्रांसपोर्ट से, गाड़ियों के धुएं से, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं। और ग्रीन हाउस गैसेस अगर अपनी रेशो से ज्यादा बढ़ती जाएंगी तो वो हमारे पृथ्वी को नुकसान पहुंचाएगी। अब जितनी ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती हैं उतनी ज्यादा मतलब क्या हुआ कि सूर्य से आने वाली किरणों को वो अपने पास रोकती हैं।
जितनी कम गैसेस होंगी उतनी कम हीट को वो रोकेंगे, बाकी हीट वापस चली जाएगी। अब गैसेस बढ़ती जा रही है तो वो सूर्य की किरणों को अपने पास रोक लेंगे और कम किरणों को वापस भेजेंगे, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो क्योंकि अब ये ज्यादा गैसेस, ज्यादा प्रदूषण हो रहा है, ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं, जिसकी वजह से हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो रहा है। और इसी से रिलेटेड आपने सुना होगा कि क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। अब मौसम की उथल पुथल तो आप सभी जानते ही हो, कभी भी धूप होती है, कभी भी छाया होती है, है ना, सॉरी, कभी भी गर्मी होती है, कभी भी सर्दी हो जाती है, कोई टेम्परेचर का बैलेंस अभी नहीं चल रहा है हमारे पृथ्वी पर, है ना। ये सब ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है। इसके साथ ही हम लोगों ने ओजोन लेयर के बारे में पढ़ा था। तो ओजोन लेयर क्या होता है, पृथ्वी की बाहरी परत होती है जो कि सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट यानी कि पराबैंगनी किरणों को हमारी पृथ्वी में आने से रोकती है। अब प्रदूषण की वजह से वो लेयर भी पतली होती जा रही है और जिससे कि हमारे इंसानी जीवन को, पेड़ पौधे सबको नुकसान पहुंच सकता है, सबका जीना पृथ्वी पर मुश्किल हो सकता है। तो ये सब किसकी वजह से हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से हो रहा है। तो अभी तक तो मैंने सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन दिया है, जितनी भी इसकी डेफिनेशंस हैं ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। अर्थ के एटमॉस्फेयर में होती है, इसकी वायुमंडल में गैसेस होती हैं जो कि हीट को पृथ्वी के अंदर आने से रोकती हैं। ग्रीन हाउस गैसेस कुछ पार्ट गैसेस, कुछ पार्ट जो हीट के हैं सूर्य से आने वाली उसको अपने पास रोकते हैं, बाकी गैसेस को वापस भेज देते हैं, बाकी सॉरी हीट को वापस भेज देते हैं। ओके, अब क्योंकि गैसेस बढ़ती जा रही हैं, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं, तो पृथ्वी में सूर्य की किरणें ज्यादा रुकेंगी और कम वापस जाएंगी, तो इसकी वजह से हीट हो रही है और जीना मुश्किल होता जा रहा है, ठीक है। तो यही चीज है। देखो इंडस्ट्रियल गैसेस जो होती है वहां से भी ग्रीन हाउस गैसेस बहुत निकलती हैं। इसमें carbon dioxide, nitro nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, ozone, ठीक है, ये सब चीजें आ जाती हैं। एंड uh, समय के साथ साथ अगर इसको कंट्रोल नहीं किया जाए तो ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, which among the following are green house gases. तो अभी मैंने बताया, आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो आई होप आप सब स्टूडेंट्स को बिल्कुल समझ आ गई होगी। अभी भी कोई डाउट अगर रहता है या कुछ भी कंफ्यूजन है इस चीज को लेकर के तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं ज़रूर हेल्प करूंगी हमेशा की तरह। एंड अगर समझ आया है, पसंद आया है तरीका पढ़ाने का, समझाने का, तो भी मुझे मोटिवेट करने के लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये भी एक क्वेश्चन है, देखो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्यों होता है, ग्रीन हाउस प्रभाव किसके कारण होता है? Infrared layer in the atmosphere, वायुमंडल की अवरक्त परत की वजह से होता है। ओके, ये डेफिनेशंस आप देख सकते हो। अगर आपको ये वाली पीपीटी चाहिए ये डेफिनेशंस नोट करने के लिए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। ओके, ये देखो, हमने अभी ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बात की है, है ना, जिसकी वजह से औसत तापमान जो है गर्म हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग है। ओजोन लेयर के बारे में हम बहुत डिटेल में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो ये सब ग्रीन हाउस की वजह से होता है, ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है। सो इसमें गैसेस के नाम याद रख लीजिए और जो स्टोरी की तरह मैंने चीज़ें आपको बताई हैं उसको याद रख लीजिए, तो आंसर सॉल्व करना आपको एग्जाम के दौरान और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। सो एग्जामिनेशन में paper one and paper two दोनों अवेलेबल हैं, सो कोई भी आप ज्वाइन कर सकते हो, सिर्फ गिवन नंबर्स पर आपको कांटेक्ट करना है। सो ये एक और क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, हमने कल पढ़ा था। Carbon dioxide green house gases. N two क्या होता है? मोस्ट अवेलेबल गैस, हमारे वायुमंडल में सबसे ज्यादा उपलब्ध कौन सी गैस होती है? एन टू होती है। सीओ क्या होता है? पॉइजनस गैस होती है, नुकसान जो पहुंचाती है, जहरीली गैस होती है हमारे वायुमंडल में, जो कि हमें कम से कम मिले तो ही बेटर है। पेपर वन के साथ साथ पेपर टू प्रिपरेशन पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें आपको Full Syllabus नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे। इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है, बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर टू सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है बारह सौ अस्सी रुपये। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.